हरिपुर राज्य में एक राजा हरेंद्र प्रताप सिंह राज्य करता था। उसके तीन बेटे थे, सबसे बड़ा राज कंवर, उससे छोटा राज किशोर और सबसे छोटा राघविंदर सिंह, जिनके साथ उसका जीवन बड़े आनंद से गुजर रहा था। वह अपनी बेटों को बड़ा प्यार करता, उनकी हर जरूरतों का ख्याल रखता। एक दिन राजा ने अपनी तीनों बेटों को बुलाया और कहा,
राजकंवर मुझे एक बात बताओ कि तुम किसके भाग्य से खाते हो?
पिताजी, मैं आपके साथ रहता हूँ तो आपके भाग्य से ही खाऊंगा, क्योंकि मेरा भरण पोषण आप ही करते हैं।
फिर हरेंद्र प्रताप सिंह अपने दूसरे बेटे से पूछता है,
बेटा अब तुम कहो तुम किसके भाग्य से खाते हो?
पिताजी, मैं भी आपके भाग्य से ही खाता हूँ।
राजा फिर अपने तीसरे बेटे से पूछता है,
राघवेंद्र बेटे अब तुम बताओ कि तुम किसके भाग्य से खाते हो?
पिताजी, हर इंसान अपने भाग्य का खाता है, मैं भी अपने भाग्य का खा रहा हूँ।
यह सब सुनकर राजा बड़ा क्रोध में आता है और सिपाही को बुलाकर कहता है,
इसको जाकर कहीं दूर छोड़कर आ जाओ, जिसको मैं सारी सुविधाएं दे रहा हूं, फिर यह कहता है कि मैं अपने भाग्य का खा रहा हूं।
सैनिक राजा के कहने पर राघवेंद्र को अपने साथ ले जाकर जंगल के बीच छोड़ देते हैं। राघवेंद्र की उम्र अभी सोलह साल की थी। वह जंगल में बहुत घबराया हुआ एक जगह से दूसरी जगह घूमने लगा। राघवेंद्र को जंगल में एक कुटिया दिखती है। वह डरते डरते उस कुटिया के बाहर बोलता है,
क्या अंदर कोई है?
अंदर से आवाज आती है, आ जाओ, कौन हो? राघवेंद्र अंदर जाता है तो देखता है अंदर एक साधु बैठा होता है। साधु उसे कहता है,
कौन हो तुम, इतनी रात को यहाँ क्या कर रहे हो?
मेरा नाम राघवेंद्र है, मैं राजा हरेंद्र प्रताप सिंह का तीसरा पुत्र हूँ। उन्होंने हम सब भाइयों एक प्रश्न किया कि तुम किसके भाग्य का खाते हो? तब मेरे दोनों भाइयों ने कहा कि वह पिता के भाग्य का खाते हैं, मगर मैंने कहा कि मैं अपने भाग्य का खाता हूँ। तब मेरे पिता ने नाराज होकर मुझे जंगल में छुड़वा दिया। अब मैं आसरा ढूंढ रहा हूँ और समझ में नहीं आ रहा कि अब मैं क्या करूँ।
तुमने अपने पिता को सही जवाब दिया। हर इंसान अपने भाग्य का खाता है, उसके भाग्य में जो भी विधाता ने लिखा होता है उसे वही मिलता है।
मगर अब मेरी समझ में नहीं आ रहा कि मैं क्या करूं, किधर जाऊं।
तुम मेरे पास रहो, तुम्हारे भाग्य में जो होगा सब तुम्हें मिल जाएगा। तुम यहाँ आए ये भी तुम्हारे भाग्य में विधाता ने पहले ही लिखा था और अब आगे जो भी लिखा होगा वही मिलेगा।
राघवेंद्र वहीं उसकी कुटिया में रहने लगता है और साधु की सेवा में अपना समय व्यतीत करता है। समय गुजर रहा होता है। साधु राघवेंद्र को हर कला में निपुण करता है। राघवेंद्र भी मन से सारे कार्य करता है। सुंदर देश की राजकुमारी अपने सैनिकों से बिछड़ जाती है। जंगल में एक भालू उसका पीछा करता है तो वह राघवेंद्र से टकराती है और कहती है,
ये भालू मेरा पीछा कर रहा है।
भालू राघवेंद्र को देखकर वापस चला जाता है।
मेरा नाम पद्मावती है, मैं साथ के राज्य के राजा सोमनाथ की पुत्री हूँ। मैं अपने सैनिकों से बिछड़ने के कारण यहाँ जंगल में आ गई हूँ।
राघवेंद्र उसे लेकर कुटिया में आ जाता है। सुबह होते ही वह पद्मावती को उसके राजमहल में छोड़ने चला जाता है। पद्मावती अपने पिता से कहती है,
पिताजी, ये राघवेंद्र जी है, इन्होंने कल मेरी जान एक भालू से बचाई है। सैनिकों के बिछड़ने के बाद मैं जंगल में भटक गई थी, तब ये मिले और इन्होंने मेरी रक्षा की।
युवक, हम आपका शुक्रिया करते हैं, आपने हमारी बेटी की जान की हिफाजत की, मगर आप है कौन और जंगल में क्या कर रहे थे? आप तो दिखने में कोई राजकुमार लगते हैं।
महाराज, मेरा नाम राघवेंद्र है। मैं आपके पड़ोसी राजा हरेंद्र प्रताप सिंह का सबसे छोटा बेटा हूँ। वह मुझसे नाराज है, इसलिए मैं जंगल में रहता हूँ।
राजा राघवेंद्र को कुछ दिनों के लिए अपनी मेहमान नवाजी में रोक लेता है। एक दिन मंत्री राजा से कहता है,
महाराज, अगर आप मेरी बात माने तो राघवेंद्र मुझे एक अच्छा लड़का लग रहा है और है भी हमारे मित्र देश के राजा का बेटा। अगर आप चाहे तो अपनी राजकुमारी के लिए उसे देख सकते हैं, हमारी राजकुमारी उसके साथ खुश रहेगी।
ठीक है मंत्री जी, मैं महारानी जी से इस बारे में बात करूंगा।
फिर महाराज महारानी जी से कहते हैं,
महारानी जी, कल मुझे मंत्री जी कह रहे थे राघवेंद्र हमारी राजकुमारी के लिए ठीक है, अगर आपको ये रिश्ता अच्छा लगे तो मैं राघवेंद्र से बात करो।
कह तो वह ठीक रहे थे। राघवेंद्र सुशील, सुंदर और समझदार है, हमारी बेटी के लिए भी ठीक है, आप एक बार बात करके देख लीजिए। राजा राघवेंद्र से कहते हैं,
राघवेंद्र जी, अगर आप चाहे तो हम आपसे अपनी पुत्री राजकुमारी पद्मावती का विवाह करना चाहते हैं, आपको कोई इतराज तो नहीं?
महाराज, आपका हुक्म सर आंखों पर, मगर एक बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ, अगर आपकी इजाजत हो तो।
हाँ कहिए।
महाराज, अगर आप ये रिश्ता मेरे साथ इसलिए कर रहे हैं कि राजा हरेंद्र सिंह का पुत्र हूँ, तो मैं इस रिश्ते के लिए राजी नहीं हूँ। हाँ, अगर आप मेरी शादी एक सन्यासी के शिष्य के रूप में कर रहे हैं तो मुझे मंजूर है।
राघवेंद्र, हमें तुम्हारी योग्यता पर विश्वास है और तुमने हमारी पुत्री की रक्षा की है, हम इसलिए यह रिश्ता तुमसे करना चाहते हैं। रही तुम्हारे पिता की बात, वह तो हमारे पुराने मित्र है।
राजा सोमनाथ राघवेंद्र और पद्मावती की शादी कराकर उन्हें अपना राज्य सौंप कर तपस्या के लिए चले जाते हैं। एक दिन राघवेंद्र पद्मावती के साथ अपने माता पिता से मिलने पहुंचते हैं। राजा हरेंद्र अपने बेटे राघवेंद्र को देखकर बहुत खुश होते हैं। राघवेंद्र कहता है,
पिताजी, ये मेरी पत्नी पद्मावती है और मैं आपके पड़ोसी राज्य का राजा हूँ। देखा आपने Bhagya Ke khel.
बेटा, मैं तुमसे बड़ा शर्मिंदा हूँ। आज मैं मानता हूँ जो भाग्य में होता है वही मिलता है, कोई किसी का भाग्य नहीं बदल सकता।